रेट्रो डोगेश चानल को सब्सक्राइब करें एम लोद दोस्तों मेरा नाम है रेट्रो डोगेश और आज हम डोगेश के एक इससे के बारे में आप सब को बताने डा रहे हैं हीट फोन्स लगा लो और हमें फेस्बुक को और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लो एक बार की बात है जब एक नाई ने बाल काटने के दुकान खोली थी फिर हर रोज की तरह नाई लोगों के बाल काटता था फिर एक दिन एक आदमी ने नाई से कहा अगर ये दुकान तुम्हारी उपर होती तो ज्यादा अच्छा होता फिर नाई सोच में पढ़ जाता है और कुछ दिनों बाद नीचे वाली दुकान खाली कर देता है और उपर वाली दुकान में शिफ्ट हो जाता है फिर नाई कहता है कि लोगों को कैसे पता चलेगा कि नीचे वाली दुकान अब उपर शिफ्ट हो गई है फिर नाई कुछ सोचता है और एक board पर short form में यह लिख देता है कि अब नीचे वाले बाल उपर बनते हैं फिर एक दिन डोगेश दूकान के सामने से जा रहा होता है तो उसकी नजर बोड पर लिखी सूचना पर पढ़ जाती है कि नीचे वाले बाल अब उपर बनते हैं यह पढ़कर डोगेश तुरंत नाई के पास जाता है और नाई से पूछता है कि सच में यहां नीचे वाले बाल उपर बनते हैं फिर नाई डोगेश से कहता है हाब हामिया सही सुना है अब नीचे वाले बाल यहां उपर बनाय जाते है फिर डोगेश नंगा हो जाता है और अपने काली-काली लंबी-लंब जहाटे नाई के सामने खूल देता है फिर नाई आह सब देखता है और गुस्षे में बोलता है भूस्डी के मौदचोब बेन के लोड़े मसर की जाट गडू मर्फी कूपते ही तक्तों के एगगे भूम सड़ी के ये क्या कर रहा है फिर डगेश नाई से कहता है तूने ही तो नीचे बोर्ड पर लिखा है कि नीचे वाले बाल उपर बनते हैं देखा आपने लापरवाई का नतीजा है